तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं यार ऐसे ग्राफिक कार्ड के बारे में जो कि आने वाले हैं बहुत ज़्यादा बजट सेगमेंट के अंदर, जिनका जो प्राइस होगा एक हज़ार से लेकर पाँच हज़ार के बीच में होगा। और इसी प्राइस रेंज के अंदर आज हम इन सभी ग्राफिक कार्ड को आपके सामने बताने वाले हैं, जिसमें अगर आपका बजट बहुत ज़्यादा ही कम है तो आप इनमें से किसी को भी परचेज कर सकते हैं। तो चलो चलते हैं अपने सबसे पहले ग्राफिक कार्ड की तरफ, जो कि होने वाला है Nvidia GeForce G two one zero one G B का graphics card. ये डी डी आर थ्री वाला सिक्सटी फोर बिट वाला graphics card होगा, जिसके अंदर फ्रंट पर अगर आप देखेंगे तो आपको तीन आपको ऑप्शन मिलेंगे कनेक्ट करने के लिए। पहला होगा वी जी ए, दूसरा होगा एच डी एम आई और फिर डी वी आई का पोर्ट आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा। अगर आप लोकल मार्केट से इसे परचेज करते हैं, अगर सेकंड हैंड ढूंढते हैं तो सेकंड हैंड आपको आराम से ये चार सौ, पाँच सौ, छह सौ रुपये तक में आराम से आपको देखने के लिए मिल जाता है। वहीं अगर नए की बात करें तो ऑनलाइन अब ये जो देखने के लिए मिल रहा है एक अलग कंपनी की तरफ से हमें देखने के लिए मिल जाता है, जो लगभग उन्नीस सौ रुपये में हमें देखने के लिए मिल पाएगा। अगर बात करें इसकी परफॉर्मेंस की तो आप आराम से इसमें गेम प्ले वगैरह कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। लेकिन बहुत हाई सेटिंग्स या मीडियम सेटिंग्स पे नहीं कर पाएंगे। इसमें लो सेटिंग्स पे आपको बहुत सारे गेम्स को आपको प्ले करना होगा, जैसे कि जी टी ए फाइव जैसे गेम प्ले को आपको लो सेटिंग्स पे इस पर प्ले करना होगा। वहीं बात करें अगर दोस्तों अगर इसकी परफॉर्मेंस की इन the sense अगर आप एडिटिंग वगैरह करते हैं या ग्राफिक्स का कोई काम करते हैं तो उसमें अगर आपका बजट बहुत ज़्यादा कम है उस रेंज में आप इसे बिल्कुल कंसीडर कर सकते हैं। नंबर टू की अगर बात करूं तो नंबर टू पे आता है ज़ोटैक की तरफ से आने वाला टू जी बी का graphics card. ये भी बहुत अच्छा graphics card होने वाला है। दोस्तों अब चलते हैं सेकंड graphics card की तरफ, जो कि आने वाला है ज़ोटैक के G T six one zero graphic card. दोस्तों मैंने पर्सनली इस graphics card को बहुत यूज किया है। ये दो जी बी का आने वाला डी डी आर थ्री का सिक्सटी फोर बिट वाला graphics card है। अगर परफॉर्मेंस की बात करूं तो आप जी टी ए फाइव जैसे गेम प्ले को आराम से बीस, पच्चीस, तीस एफ पी एस में आराम से प्ले कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। लो से मीडियम सेटिंग में आराम से प्ले कर सकते हैं। वहीं एडिटिंग की बात करें तो एडिटिंग में भी आपको अच्छा खासा सपोर्ट करा देगा। यहाँ पर आपको ये जो सपोर्ट आपको मिल पाएगा seven twenty P one eighty P की रेजोल्यूशन की जो वीडियो एडिटिंग है आप आराम से इसमें करके रेंडरिंग कर सकते हैं। थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन आप इस बजट रेंज में आप इसे परचेस कर सकते हैं। मैं नए परचेस करने की कंसीडर नहीं करूंगा, लेकिन आपसे बोलूंगा अगर आपको लोकल मार्केट में graphics card मिल जाता है बारह पंद्रह सौ के बीच में तो आप बिल्कुल इसे परचेज कर सकते हैं। इतनी कम रेंज के अंदर इतनी बढ़िया परफॉर्मेंस देने वाला है, बहुत बढ़िया graphics card होने वाला है। तो दो जी बी के अंदर आएगा, दो जी बी में बहुत अच्छी परफॉर्मेंस आपको मिल पाएगी। चलो अब चलते हैं नेक्स्ट graphics card की तरफ, जो कि थर्ड सेगमेंट में हमारे आने वाला है। तो थर्ड सेगमेंट में जो हमने graphics card सेलेक्ट किया है वो होने वाला है all time best graphic card, वो होगा आसूस की तरफ से O C edition seven fifty T I graphic card. दोस्तों सेवन फिफ्टी टी आई अपने टाइम का बहुत ज़्यादा फेमस graphics card रहा है और बजट सेगमेंट की बात करें तो इसका नाम बिल्कुल आता है। अगर इस graphics card की बात करूं तो सेवन फिफ्टी टी आई जैसे और भी कंपनी अलग बनाती है graphics card, लेकिन मैं आसूस की खासकर ओ सी एडिशन वाले graphics card की बात कर रहा हूं जिसमें डबल फैन आपको देखने के लिए मिलता है। अगर इसकी परफॉर्मेंस की बात करें दोस्तों आज भी, तो आज भी ये परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया निकाल के देता है। जी टी ए फाइव जैसे गेम प्ले को आराम से आप तीस से लेके पचास एफ पी एस के बीच में आराम से आप इसे प्ले कर सकते हैं। अगर आप अच्छे तरीके से इसे ओवरक्लॉक वगैरह कर लेते हैं तो और अच्छी परफॉर्मेंस आपको इसमें देखने के लिए मिलेगी।
वहीं ये दो जी बी का graphics card होगा, डी डी आर फाइव के साथ आपको देखने के लिए मिलेगा। सिक्सटी फोर बिट का graphics card है। परफॉर्मेंस की बात मैंने आपको बताई थी। वहीं प्राइस की अगर बात करें तो ये आपको आराम से तीन हज़ार से लेके पाँच हज़ार के बीच में इसका प्राइस रेंज होगा, जो लोकल मार्केट से आपको ईजिली आपको देखने के लिए मिल जाएगा। वहीं चौथे graphics card की तरफ अगर चले तो दोस्तों यहाँ पर चौथे graphics card में एक छोटा सा कंफ्यूजन है, आप चाहें तो इसे ले भी सकते हैं, नहीं भी ले सकते हैं, डिपेंड करेगा। पर यहाँ पर इसका जो प्राइस है क्योंकि थोड़ा सा ज़्यादा होता है और ये मिलता भी नहीं है बहुत आसानी से, तो इसके लिए मैं आपको बताना चाहूँगा जो चौथे नंबर पर graphics card है वो आने वाला है nine fifty T I. Nine fifty T I बहुत बढ़िया graphics card है, अपने टाइम का बहुत ही बढ़िया रहा है। सेवन फिफ्टी टी आई से बेटर आपको ये graphics card देखने के लिए मिलता है। अगर आप चाहें तो इसे भी कंसिडर कर सकते हैं। अगर कहीं पर आपको सेवन फिफ्टी टी आई की जगह पर नाइन फिफ्टी टी आई मिल जाए तो बिल्कुल ले लीजिए। ओ सी एडिशन मिलेगा तो और बढ़िया है, बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस आपको सेवन फिफ्टी टी आई से ज़्यादा आपको देखने के लिए मिलेगी। वहीं अगर प्राइस की बात करें तो चार से लेकर पाँच हज़ार के बीच में आराम से आपको ये मिल सकता है ऑफलाइन मार्केट के अंदर, ऑनलाइन आपको ये देखने के लिए नहीं मिलेगा। वहीं अगर बात करें लास्ट graphics card की, क्योंकि मैंने top five budget graphic card इसमें सेलेक्ट किए हैं और यहाँ पर टॉप फाइव के अंदर जो लास्ट graphics card आएगा वो आएगा टेन फिफ्टी टी आई। दोस्तों टेन फिफ्टी टी आई जैसे जो graphics card है अगर आपको आराम से चार से पाँच हज़ार या लास्ट साढ़े पाँच छः के बीच में मिल जाए, बिल्कुल आप परचेज कर सकते हैं, क्योंकि अगर आपका बजट बहुत कम है, इस बजट रेंज के अंदर इस जैसा graphics card अभी है ही नहीं। इसके अलावा जो बाकी graphics card है वो उतना परफॉर्म अच्छा नहीं कर पाएंगे जितना टेन फिफ्टी टी आई आपको करके प्रोवाइड करेगा। यहाँ पर टेन फिफ्टी टी आई की अगर बात करूँ तो अच्छी खासी परफॉर्मेंस आपको देखने के लिए मिल जाती है। अगर ड्यूल फैन वाला ओ सी एडिशन मिल जाता है तो बहुत ही बढ़िया है। तो ये कुछ ऐसे graphics card हैं जो बहुत ही ज़्यादा बजट सेगमेंट के अंदर हैं, बहुत ही ज़्यादा कम प्राइस में आते हैं। तो दोस्तों ये थे हमारे टॉप फाइव graphics card जो कि बजट के अंदर आपको देखने के मिलते हैं। प्राइस के साथ मैंने सभी जानकारी आपको बताई। परफॉर्मेंस वाइज इस बजट रेंज में इनसे बढ़िया नहीं है, आप इनमें से कोई भी परचेस कर सकते हैं। आप कौन सा अभी यूज़ कर रहे हैं graphics card नीचे बताइए कमेंट सेक्शन में। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी बताना कमेंट सेक्शन में। चैनल पर अगर आप नए आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करना। चलो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट टॉपिक में, जब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।